नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम आपको बताएंगे 23 अप्रैल से 29 अप्रैल तक कैसा रहेगा। इस वीडियो में हम student love life, career, marriage life और भी टॉपिक बताएंगे और लास्ट में वीडियो के उपाय भी बताएंगे, उसको आप ज़रूर कीजिएगा, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो दोस्तों आइए जानते हैं कन्या राशि वालों के लिए 23 अप्रैल से 29 अप्रैल कन्या राशि वालों के लिए कैसा रहेगा। दोस्तों सबसे पहले हम आपको मोटिवेशनल लाइन बताऊंगा जिससे आप अपनी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। कमाल का ताना दिया आज मंदिर में भगवान ने, मांगने ही आते हो कभी मिलने भी आया करो। ज़िंदगी में किसी का साथ काफ़ी है, कंधे पर किसी का हाथ काफ़ी है। दूर हो या पास कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सच्चे रिश्तों का तो बस एहसास काफ़ी है। आपको भी इस सच्चे रिश्ते को जोड़कर रखना है जो आपको मुसीबतों में काम आए और आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल सके। ज़िंदगी व्हाट्सएप की सीन जैसी है, सिर्फ अपनी छिपानी है और दूसरों को दिखानी है। डाली से टूटा फूल फिर से नहीं लग सकता, मगर डाली मजबूत हो तो उस पर नया फूल ज़रूर खिल सकता है। इस तरह ज़िंदगी में खोए पल को भुला नहीं सकते, मगर हौसले और विश्वास से आने वाले हर पल को खूबसूरत बना सकते हैं। आपको हमेशा अपनी ज़िंदगी में हौसला ज़रूर बना के रखना है, धैर्य के साथ काम लेना चाहिए और मुसीबतों को आसानी से हल करना चाहिए। किसी को हरा देना बेहद आसान है, लेकिन किसी को जीतना बेहद मुश्किल है। तो चलिए बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए 23 से 29 अप्रैल तक की राशिफल के बारे में। आज हम बात करेंगे कन्या राशि वालों के लिए। तो कन्या राशि वालों, इस सप्ताह में धन की वर्षा हो सकती है। रुका हुआ फंसा हुआ पैसा आपको मिल पाएगा। पेंडिंग काम कंप्लीट होंगे, जो रुका हुआ आपका काम है वो पूरे होंगे। व्यापारी धन निवेश करें तो बहुत अच्छा खासा लाभ भी हो सकता है। इस समय जो लोग नौकरी पेशा लोग हैं, प्रयत्न कर रहे हैं तो उनके लिए बढ़िया अवसर है, उन्हें नौकरी मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। अच्छी नौकरी मिल सकती है, बस आपको प्रयास करना होगा। जो लोग शेयर मार्केट संबंधित या सट्टा लॉटरी में संबंधित इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। तो ये समय में निवेश करें तो आपको आगे चलकर लाभ देखने को मिलेगा। कन्या राशि वालों, इस समय में परिवार में खुशियां ही खुशियां आएंगी, कोई अधूरी मनोकामना भी पूरी हो सकती है। अगर आप अविवाहित हैं तो नया रिश्ता आपके लिए नज़र यानी कि आ सकता है। ये समय आपके लिए हर प्रकार से शुभ फल नज़र आ रहा है। मन में जोश भरा होगा, पुरानी अनबन भी दूर हो सकती है। साथी से प्यार बढ़ेगा। स्टूडेंट के लिए यह समय शानदार रहने वाला है। मन पढ़ाई में लगेगा। अब बात करते हैं 24, 25 और 26 तारीख की। तो आपके लिए यह समय कुछ कठिनाइयों से भरा हो सकता है। चंद्र केतु एक साथ होने से आपको कुछ मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इसमें आपको सावधान भी रहना है।
आपको यात्रा से बचना होगा। जैसे हमने पहले ही कहा कि एक बड़ा खतरा है कन्या राशि वालों, तो इस दरमियान अगर आप सावधान रहते हैं तो इस बड़े खतरे से आप बाहर निकल आ पाएंगे। यात्रा से कुछ लाभ नहीं होगा आपको इस दरमियान, बिल्कुल ना करें। इस इसलिए इस दिन को बिल्कुल भी कोई प्लानिंग ना करें, अगर आप टाल दें तो बेहतर होगा। बिजी हो सकते हैं, व्यस्त रह सकते हैं, सेहत बिगड़ सकती है, मन परेशान और चिंतित भी रह सकता है। भाग्य का साथ मिल सकता है, यानी कि सेहत कमजोरी की वजह से देखने को आपको मिलेगी कि आपका मन मस्तिष्क थोड़ा सा मानसिक टेंशन भी आपको बढ़ सकता है, इसलिए इस दरमियान आप सावधान रहें। उपाय करके दिन को आप बेहतर बना सकते हैं। अब बात करते हैं कन्या राशि वालों आपके लिए 27, 28 और 29 तारीख की। तो फैमिली में किसी के साथ लड़ाई झगड़ा हो सकता है। अगर आप टू व्हीलर लेने की सोच रहे हैं या फोर व्हीलर लेने की सोच रहे हैं, गाड़ी वाहन, तो इसमें बिल्कुल उपयुक्त समय नहीं है, आप ना खरीदें तो अच्छा होगा। नौकरी पेशा वालों लोगों के लिए यह समय परिश्रम ज़्यादा होगा। हो सकता है समाज में कोई एक नई जिम्मेदारी मिले करने के लिए आपको, सरकार की तरफ से भी आपको इस समय वाहवाही मिल सकती है। वकील पेशा लोगों को इस समय फ़ायदा हो सकता है और जो लोग इसमें मेडिकल से संबंधित काम कर रहे हैं और जो लोग इसमें किराने से संबंधित काम कर रहे हैं और सब्जी उब्जी का, तो इनमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा आपको मिल सकता है। काम का प्रेशर बढ़ सकता है, यानी कि आपको अपने बॉस से इसमें डांट भी पड़ सकती है, तो थोड़ा सावधान रहें चूँकि बड़ा खतरा है। इस समय में आप संभल के रहना होगा आपको कन्या राशि वाले। व्यापारी इस समय कोई बड़ा निवेश बिल्कुल ना करें, नुकसान हो सकता है। बात करते हैं अब आपके उपाय की, तो ये समय आपको सूर्य को जल चढ़ाना है और अगर सूर्यदेव को लाल फूल अगर तांबे के लोटे में डाल के जल चढ़ाएं तो आपके लिए अति उत्तम रहेगा। और साथ ही साथ गुप्त रूप से दान करना चाहिए और हो सके तो हर रोज़ अपने घर के मंदिर में भगवान हनुमान जी का दर्शन करें, साथ ही साथ भगवान श्री कृष्ण का भी दर्शन करें। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।